Namaskar dosto, BPSC की ओर से बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। BPSC शिक्षक भर्ती 2023 एक लाख सत्तर हज़ार पदों पे ये बड़ी भर्ती आई हुई है, जैसा कि आप सभी को पता ही है। इस वीडियो में दोस्तों आप लोग देखने वाले हैं, क्योंकि देखिए Demo Link एक्टिवेट कर दिया गया है, कैसे ऑनलाइन आवेदन करना है इसका लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है डेमो। तो हम लोग सीखेंगे कैसे ऑनलाइन आवेदन करना है। अगर आप खुद से भी करना चाहें तो कर सकते हैं, तो सारा प्रक्रिया जानेंगे। और इसके अलावा इसके अलावा जो है सीटों की संख्या भी बढ़ने वाली है, उसका भी नोटिस आ, आ चुका है, मैं आपको दिखाने वाला हूं, ठीक है। और शैक्षणिक योग्यता में भी बड़ा बदलाव किया गया है, तो क्या बदलाव किया गया है ये भी जानेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पल पल की अपडेट के लिए। सारी सूचनाएं दोस्तों BPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे उपलब्ध करवा दी गई है। देख पा रहे होंगे नौ छः दो हज़ार तेईस को ही ये नोटिस आई हुई है, दो देख सकते हैं नौ छः दो हज़ार तेईस और ये नौ छः दो हज़ार तेईस, तो दो नोटिस आई हुई है। पहला आपका Demo Link अप्लाई ऑनलाइन का यहाँ पे दिया गया है नोटिस, और दूसरा जो है आप देख पा रहे होंगे कि ये जो है कोरिजेंडम जारी किया गया है, शैक्षणिक योग्यता में जो कुछ बदलाव किए गए हैं उसका नोटिस जारी किया गया है। तो दोनों समझेंगे। इससे पहले मैं आपको अप्लाई ऑनलाइन वाले लिंक पे ले चलता हूँ। देखिए यहाँ पे जो नोटिस जारी की गई है देख पा रहे होंगे, इसको पहले डाउनलोड कर लेते हैं। देखिए इसमें कहा गया है कि विज्ञापन संख्या छब्बीस दो हज़ार तेईस जो कि विद्यालय अध्यापक से जुड़ा हुआ है, तीस पाँच दो हज़ार तेईस को ही विज्ञापन आ चुका था। और इसके अंतर्गत जो योग्यता वगैरह धारित करते हैं उन लोगों को कहा गया है, सूचित किया गया है कि ऑनलाइन आवेदन की विनिर्दिष्ट निर्धारित तिथि से पूर्व अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए demo online application beta version test application का लिंक आयोग के ऑनलाइन एप्लीकेशन वेबसाइट, ठीक है, इस पर देख सकते हैं ऑनलाइन वाला जो पोर्टल है इस पर जारी कर दिया गया है। लिंक देख पा रहे होंगे यहाँ पे demo teacher requirement examination beta version online का लिंक यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। देखिए अप्लाई ऑनलाइन वाले पे कैसे करना है, क्या करना है, ये मैं आपको दिखाऊंगा। इससे पहले नोटिस को समझ लीजिए। तो दिनांक जो है, ये लिंक जो है देख पा रहे होंगे दस छः दो हज़ार तेईस से लेकर तेरह छः दो हज़ार तेईस तक एक्टिव रहेगा। इसमें आप लॉगिन करके आसानी से सीख सकते हैं कि फॉर्म में क्या क्या भरना है। अभ्यर्थी उपरोक्त वेबसाइट पर जाकर विद्यालय अध्यापक संबंधी एप्लीकेशन फॉर्म भरने का अभ्यास कर सकते हैं, जिससे विनिर्दिष्ट तिथि से प्रारंभ होने वाले मूल ओरिजिनल फाइनल ऑनलाइन आवेदन भरने में को, इन्हें कोई कठिनाई का सामना नहीं करना पड़े। तो Demo Link कैसे क्या क्या दिया गया है डेमो के अंतर्गत मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए इस पर क्लिक करते हैं, जैसे इस पर क्लिक करते हैं फॉर्म खुल जाएगा। इसमें क्या क्या भरना है आप देख सकते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे कैंडिडेट का फर्स्ट नेम है, जो भी आपका नाम है वो डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे मिडिल नेम है, मिडिल में कुछ है तो डालेंगे, नहीं तो डाल आ, खाली रहने देंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे डाल के एक दिखा देता हूँ। देखिए तो देख सकते हैं इस प्रकार से आप, अगर आपका इस प्रकार का तीन वर्ड का नाम है तो आप इस प्रकार से लिखेंगे, अगर नहीं है तो सिर्फ इसको हटा देते हैं, ठीक है, और इसको भी हटा देते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट नेम डाल चुका हूँ, यहाँ पे लास्ट नेम डाल देते हैं। देखिए इस प्रकार से फर्स्ट नेम लास्ट नेम डाल दिए, यहाँ पे हो गया, मिडिल हम लोग खाली छोड़ देंगे। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे फादर का नाम है, अगर आप महिला हैं, ठीक है, विवाहित महिला हैं तो उसके लिए हस्बैंड का नाम यहाँ पे भरना अनिवार्य है और मदर का नाम यहाँ पे भरना अनिवार्य है, आधार नंबर देना अनिवार्य है। जो भी आपका आधार नंबर है वो आपको यहाँ पे भरना होगा, ठीक है। जो भी आपका आधार नंबर है 12 अंकों का आधार नंबर यहाँ पे डालना है, या फिर आप चाहें तो पैन कार्ड भी डाल सकते हैं, ठीक है, या फिर ड्राइविंग लाइसेंस भी डाल सकते हैं। लेकिन मैं कहूँगा आधार नंबर डालिएगा, नहीं तो ज़्यादा पैसा आपको देना पड़ेगा, आधार नंबर ही ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको आधार का आप देख सकते हैं पीडीएफ अपलोड करने को कहा जा रहा है, तो पीडीएफ भी आपको आधार कार्ड का अपलोड करना है। फिर यहाँ पे पूछा जाता है क्या आप इंडिया के निवासी हैं, सिटीजन हैं, तो यस करेंगे, ठीक है। फिर आपका पूछेगा क्या आप बिहार के अस्थायी निवासी हैं, तो यस करेंगे। अगर आप बिहार के बाहर के हैं तो नो करेंगे। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे रेसिडेंस सर्टिफिकेट का नंबर, ठीक है, तो 3 महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, 3 महीने से आ, से ज़्यादा पुराना जो नहीं चलेगा। यहाँ पे सर्टिफिकेट का नंबर डाल देंगे, का जो रेसिडेंट सर्टिफिकेट है उसका नंबर, और इशू डेट, कब इशू किया गया था, कब जारी किया गया था, उसका डेट यहाँ पे कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट करके डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ पे फिर आपको अपलोड भी करना पड़ेगा। अपलोड करने के बाद यहाँ पे आते हैं तो आप क्या आप रिजर्वेड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, S C, S T, E W S, E B C, B C, तो अगर हाँ तो येस पे क्लिक करेंगे और अपनी कैटेगरी को यहाँ पे चूज़ कर देंगे। अब यहाँ पे आपसे पूछेगा कि अगर आप एस सी सेलेक्ट किए हैं तो यहाँ पे आपसे कास्ट पूछेगा, जो भी आपकी कास्ट है उसको यहाँ पे डाल देंगे स्क्रॉल करके, ठीक है, जो भी आपका कास्ट है उसको डालेंगे। फिर यहाँ पे आएंगे तो देखिए अगर दूसरा सेलेक्ट करते हैं, बीसी सेलेक्ट करते हैं तो बीसी का कास्ट यहाँ पे दिखाई देगा, तो जो भी आपका कास्ट है इसमें से वो सेलेक्ट करके डाल देंगे, ठीक है। और जनरल है तो नो रहने देंगे, अगर आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो नो रहने देंगे। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पे पूछा जाता है आपसे क्या आप शादीशुदा हैं या अनमैरिड हैं या अदर हैं, जो भी है उसे सेलेक्ट करेंगे, अनमैरिड मैरिड पे क्लिक करेंगे। फिर जेंडर पूछेगा, मेल फीमेल वो डाल देंगे। फिर आपका फ्रीडम फाइटर से रिलेटेड है तो यस नो कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे नो रहने दूंगा। फिर यहाँ पे अगर आप दिव्यांग हैं तो यस नो कर सकते हैं, मैं यहाँ पे नो रहने देता हूँ। अगर आप यस करेंगे तो किस प्रकार के दिव्यांग है वो आपको यहाँ पे बताना होगा, ठीक है। विजुअल है, हेयरिंग है, ऑर्थोपेडिकली है, जो भी है उसे आप सेलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। नो करने के बाद यहाँ पे आगे बढ़ते हैं तो फिर आपसे पूछता है कि क्या आप एक्स सर्विसमैन हैं, तो यस नो कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। फिर यहाँ पे पूछा जाता है कि क्या पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्था अंतर्गत नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक है, यानी कि अगर आप ऑलरेडी पहले से शिक्षक हैं तो हाँ या ना पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आप हाँ करेंगे तो डिजिग्नेशन यानी कि आपका पद क्या है वो आपको बताना होगा, ठीक है, लिखना है। फिर स्कूल का नाम यहाँ पे लिखना होगा और किस ज़िले में है वो ज़िला आपको सेलेक्ट करके डालना होगा। अगर आप टीचर पहले से नहीं है तो नो पे रहने देंगे, इसको खाली छोड़ देंगे। अब यहाँ पे पूछता है कि क्या आप पात्रता परीक्षा या दक्षता परीक्षा धारण करते हैं, पास करते हैं, तो यहाँ पे जो भी आप करते हैं दक्षता परीक्षा, तो दक्षता वाले पे क्लिक करेंगे। अगर पात्रता परीक्षा सी टेट एस टेट, तो आप इस पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो जैसे ही ऊपर वाले पे क्लिक करते हैं तो आपको पूछता है कि क्या सी टेट पेपर वन या पेपर वन क्वालिफाई किए हैं, तो यहाँ पे टिक कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे नीचे आ जाता है कि क्या आप बिहार स्टेट पेपर वन पास हैं, तो उस पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपका पात्रता परीक्षा है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर अगर आप दक्षता परीक्षा वाले हैं तो दक्षता परीक्षा पे क्लिक करेंगे तो किस क्लास के लिए था उसका डिटेल यहाँ पे आपको क्लिक करना है और उसका सर्टिफिकेट नंबर, इशूइंग डेट और दक्षता परीक्षा का जो मार्कशीट आपको मिला है वो आपको अपलोड करना होगा। फिलहाल मैं पात्रता परीक्षा पे ही रहने देता हूँ, ठीक है, और सी टेट एस टेट वाले पे क्लिक कर देता हूँ। अब नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपसे पूछा जाता है, ये देखिए जो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे ऊपर में सी टेट या एस टेट बी टेट जो भी करेंगे उसका सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे मांगेगा, ठीक है, इशू डेट मांगेगा, वो आपको फिल करके डाल देना है और उसको अपलोड भी करना है सी टेट का, ठीक है। और यहाँ पे आप पूछता है क्या पर शैक्षणिक योग्यता के अनुसार इनमें से कोई एक चुने। देखिए अब यहाँ पे आपसे पूछता है आप क्या आप बीएड या एमएड वगैरह किए हुए हैं, तो आपको सेलेक्ट करना है, तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। करने के बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करके डाल देनी है, जो भी डेट ऑफ बर्थ आपकी। फिर एड्रेस है यहाँ पे डालेंगे, करस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ पे आ जाता है नीचे जो योग्यता दी गई है रिक्वायरमेंट के अनुसार क्या आप उसको धारण करते हैं, आपके पास योग्यता है कि नहीं, तो यस नो पे क्लिक कर सकते हैं। नो तो करना ही नहीं है, इस पे यस पे ही रहने देना है। फिर यहाँ पे आ जाता है आपका ईमेल एड्रेस है, मोबाइल नंबर है। डालने के बाद यहाँ पे गेट ईमेल कोड पे क्लिक करेंगे, गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपको ओटीपी प्राप्त होगी ईमेल पे और मोबाइल नंबर पे, तो वो डाल दोनों डालकर वेरीफाई कर लेना है। फिर ये कैप्चा डालेंगे यहाँ पे और सबमिट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा। दोस्तों ये सब करने से पहले, सबमिट रजिस्ट्रेशन करने से पहले मैं यहाँ पे एक चीज़ और छूट चुका है तो मैं वो भी आपको बता देता हूँ। देखिए पात्रता परीक्षा वगैरह का तो यहाँ पे डिटेल आप भर देंगे। भरने के बाद यहाँ पे क्या करना है, देखिए नीचे आते हैं तो सबसे पहले आपसे कॉन्सेशनल फीस वगैरह के बारे में जानकारी मांगी जाती है, जो कि मैं यहाँ पे बताना भूल गया था, तो देख लीजिए। देखिए ये हैंडीकैपेड वगैरह के बाद जो है आपको यहाँ पे एक्स सर्विसमैन पूछा जाता है, कॉन्सेशनल फीस यानी कि जो एस सी एस टी वगैरह है तो उनको अगर छूट चाहिए परीक्षा शुल्क में आ, कुछ जो कम लगता है पैसा, तो यहाँ पे यस करना होगा। अगर आप नो करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको जनरल के बराबर पैसा देना होगा, इसलिए यहाँ पे यस कर लेना है अगर आप छूट चाहते हैं तो। उसके बाद एक्स सर्विसमैन है, फिर जो आपका टीचर वगैरह है तो उसका डिटेल यहाँ पे फिल कर देना है। पात्रता परीक्षा कौन सा है वो फिल कर देना है, ठीक है, वो मैंने आपको बता ही दिया है पहले ही। इसके बाद जो है नीचे आते हैं तो डेट ऑफ बर्थ आपका आ जाता है। डेट ऑफ बर्थ के नीचे जस्ट जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे सेलेक्ट करना है। देखिए क्लास वन टू फाइव दिखा रहा है, अगर आप पेपर टू क्वालिफाई हैं तो पेपर टू में भी आपको दिखाई देगा, ठीक है।
जो आपका माध्यमिक शिक्षक है, उच्च माध्यमिक शिक्षक है, उसका ऑप्शन भी आ जाएगा। तो फिलहाल मैं वन टू फाइव पे क्लिक कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। और जैसा ही सब्जेक्ट यहाँ पे पूछा जाता है, ठीक है, सब्जेक्ट पूछा जाएगा किस विषय में, ठीक है, तो मैं यहाँ पे सामान्य कर देता हूँ। उसके बाद जो है आपका एड्रेस फिल करना है और नीचे आना है। तो ये सब जो है ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर वगैरह डालकर वेरीफाई करने के बाद कैप्चा कोड डालकर सबमिट रजिस्ट्रेशन करना है। तो जैसे ही सबमिट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इस पर करके आ, आपको जो है यूज़र आईडी मिल जाएगा, ठीक है, यूज़र आईडी मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, पासवर्ड मिल जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है, आपको दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको आप लोग सेव करके पहले रख लीजिएगा और इसी यूज़र आईडी और पासवर्ड के माध्यम से जो है आपको फिर से दोबारा से लॉगिन करना होगा। यहाँ पे देखते हैं ऑनलाइन वाले पोर्टल पे यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, तो इसी पे आपको लॉगिन करना होगा। यूज़र नेम डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, ये कैप्चा यहाँ पे डाल के लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपका डैशबोर्ड खुल जाएगा। यहाँ पे जो आपने रजिस्ट्रेशन में भरा है उसका डिटेल यहाँ पे दिखाई देता रहेगा। अब फिर आ जाता है यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। अगर उस समय आपको पेमेंट का भी ऑप्शन मिलेगा तो पहले आपको पेमेंट करनी होगी। अब यहाँ पे सबसे पहले देखिए एप्लीकेशन फॉर्म का डिटेल यहाँ पे आ चुका है, तो एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे और ये आपका जो है आपको कंप्लीट करना होगा। तो ये सारा कुछ हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे अलाउ करना होगा, जैसे आपसे कैमरा का ऑप्शन जो है अलाउ करना होगा। फिर यहाँ पे नीचे आएंगे तो डिटेल पहले देख लीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है और यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे फिर यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे जो है प्राइमरी टीचर के बारे में पूछा जा रहा है, तो अपनी योग्यता के बारे में यहाँ पे आपको विस्तृत रूप से बताना है। जैसे कि देखिए विद्यालय अध्यापक के मूल कोटि कक्षा एक से पाँच के पद पर नियुक्ति हेतु शैक्षणिक योग्यता कौन सा आपका है वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करके डालना है। जैसे कि देख पा रहे हो न्यूनतम पचास परसेंट अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक अथवा इसके समकक्ष तथा प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा यानी कि डीएलएड, तो इसको आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप बीएड वगैरह कर रखें तो बीएड वाला सेलेक्ट करके डालेंगे। देखिए देख सकते हैं एकीकृत तीन वर्षीय बीएड है, एमएड है, या फिर आपका दो वर्षीय बीएड है, वो चार वर्षीय बीएड है, जो भी आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसको आपको सेलेक्ट करके डाल देना होगा। फिर यहाँ पे आपको इंटरमीडिएट का डिटेल पूरा देखिए सब्जेक्ट डालना है या फिर स्ट्रीम डाल देना है, पासिंग ईयर डालना है, फिर इंस्टीट्यूट का नाम, बोर्ड का नाम, मार्क्स ऑब्टेनेड, कितना मार्क्स आपका इंटरमीडिएट में है वो डालेंगे, फुल मार्क्स आपका कितना था तो बिहार बोर्ड के हैं तो पाँच सौ आपको डाल देना है, परसेंटेज ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। फिर यहाँ पे जो है दसवीं बारहवीं का इंटरमीडिएट का यहाँ पे सर्टिफिकेट जो है आपका मार्कशीट अपलोड कर देना है। फिर आपका जो डी एल एड अगर आपने कर रखा है या बी एड कर रखा है तो उसका डिटेल यहाँ पे फिल करना है और उसका सर्टिफिकेट भी यहाँ पे अपलोड करना है। फिर यहाँ पे आपको टिक कर देना है कि मेरे शिक्षक परीक्षा का आयोजन दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक पूर्ण हो जाएगा। अगर आप अपेयरिंग वाले हैं तो अपेयरिंग वालों के लिए यहाँ पे दिया गया है। तो अगर आप दो हज़ार इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक अगर आपका डी एल एड या बी एड होने वाला है तो आप इस पर टिक कर देंगे, ठीक है।
अगर आप पास हैं तो इस पर टिक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर यहाँ पे आ जाता है एंटर पोस्ट प्रायोरिटी नंबर, ठीक है, प्राइमरी टीचर का। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे पोस्ट दिखाई देंगे, ठीक है, तो उसको आपको सेलेक्ट करके प्राइम जो है आपका प्रायोरिटी सेट करना होगा और उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट करते ही आपको डिस्ट्रिक्ट प्रायोरिटी सेट करना है। देखिए यहाँ पे तीन डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो तीन कौन कौन से तीन जिलों में आप देना चाहते हैं वो आपको एक एक करके सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इस प्रकार से आपको तीन सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे मैं देखिए एक डेमो के रूप में मैं आपको बता रहा हूँ। फिर उम्मीदवार का एक शारीरिक पहचान चिन्ह, तिल का निशान, कटे का निशान यहाँ पे डालना है, लिखना है। और देखिए आपका कैमरा जो है डायरेक्टली आपको अपलोड नहीं करना है। यहाँ पे देखिए आपका जो है डायरेक्टली फ़ोटो कैमरा से खींचा जाएगा, कंप्यूटर से या या फिर मोबाइल से कर रहे हैं तो मोबाइल से। और यहाँ पे क्लिक करके आपको अपना फ़ोटो जो है कैप्चर करना है। देखिए मैं यहाँ पे कैप्चर कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे फ़ोटो जो है आ चुका है, इसको अपलोड करना होगा तो इसको क्लिक क्लिक है टू अपलोड पे क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे फ़ोटो जो है आपका अपलोड हो जाएगा। फिर यहाँ पे आपको सिग्नेचर अपलोड कर देनी है अंग्रेजी में, फिर यहाँ पे हिंदी में अपलोड करने के बाद यहाँ पे देखिए जो डिक्लेरेशन दी गई है, घोषणा दी गई है, इस पे आपको टिक करनी है। और अंत में देखिए यहाँ पे आ चुका है प्रीव्यू का बटन, तो प्रीव्यू पे क्लिक करना है। फ़ोटो तो आपका ऑटोमेटिकली कैमरा से खींचा जाएगा, जो आपका लैपटॉप है या मोबाइल है उससे खींचा जाएगा। अब फ़ोटो सिग्नेचर में ध्यान रखना है कि आपका 220 गुने 100 पिक्सल का जो है आपका फ़ोटो होना चाहिए और 15 केबी से कम का ही जो है सिग्नेचर आपको अपलोड करना है हिंदी अंग्रेजी में। टिक करने के बाद यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक कर लेना है। प्रीव्यू देख लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट बटन का आपको ऑप्शन मिलेगा, सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है, आपका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे बीटा वर्जन दिखा रहा है, ये सबमिट अभी नहीं हो रहा है क्योंकि ये डेमो था, ठीक है। तो डेमो लिंक यहाँ पे बस इतना तक ही दिखा सकता था, इसके आगे नहीं होगा। देखिए सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखा रहा है form submitted submission not allowed in beta version. तो ये जो है आपका सिर्फ डेमो था। तो मैंने आपको सारा कुछ दिखाई दिया है, कैसे क्या करना है, सारा कुछ कैसे भरना है, सब कुछ बताया है। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। तो जैसा ही लिंक ओरिजिनल लिंक एक्टिवेट होगा साइट पे तो आप डायरेक्टली ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें और जो आ, मैं आपको और इन्फॉर्मेशन देने वाला था वो नेक्स्ट वीडियो में दूंगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा, ठीक है। जो सीट बढ़ने वाली है या फिर आपका जो नया नोटिस आया है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से जुड़ा हुआ, उसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले पल पल की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।